देश में आज भी बहुत से रहस्य है जिनके पीछे की वज़य सही से मालूम नहीं जल पाती मुंबई शहर में एक ऐसा कोना है जो बहुत साल पहले भी देखा गया था पर आज तक उसके बारे में सही पता नहीं लगाया नहीं गया है गिलबर्ट हिल नाम की जगे मुंबई शहर में है आज भी ये शहर अपने अंदर कई राज छुपाए बैठा है जिसमें से एक रहस्य मुंबई शहर के बीचो बीच खड़ा है और चुपचाप करोडों लोगों पर नज़र जमाए है यह धांचा बेहत बड़ी पहाडी पर है जो कि मुंबई के पस्चिम अंदेरी में स्थित है वैसे हकीकत में यह धांटा कोई रहस्य नहीं है लेकिन इसके पीछे छुपपी कहानी के बारे में ज्यादतर लोग नहीं जानते हैं आज से 6 करोड साल पहले एक तूटा तारा प्रित्वी से टकराया था जिस से पूरी डायनासोर्स की प्रजाती विल्रिप्त हो गई थी और जो आलामुकी विस्पोट हुआ था इस दोरान गिल्बर्ट हिल ने जन्म लिया और माना जाता है कि बेसाल पत्थर का यह धांचा दुनिया की सबसे पुरानी संरचनाओं में आता है जो समय के साथ आज तक खड़ा है यह पहाडी मानव जाती की सोच से और यहां मौजूद किसी भी पेड़ पौधे या परवट श्रिंखला से जाधा पुरानी है माना जाता है कि बेसाल्ट रोक से बना गिल्बर्ट हिल एक मुनोलित्र कॉलम है और वास्तव में आज से 6 करोड साल पहले के मेसो जोएक यूग में बना था इस पहाडी की खोज भूव एग्यानिक ग्रोव कारला गिल्बर्ट ने की थी और तभी से इस चटान का नाम गिल्बर्ट हिल पड़ा मुंबई शहर आज भी लोगों को अपने सपने पूरे करने के लिए कई अफसर देता है यह शहर भावनाओ, जुनुन, फ्रेम और यहां तक की बुरी चीजों के लिए भी मशूर है लेकिन मुंबई के दिल में अभी भी एक रहस्य चुपा हुआ है जिसके बारे में अधिकतर लोगों को मालूम तक नहीं है यह धांचा चुपचाप शहर के करोडों लोगों पर नजर जमाय बैठा है आज के समय में यह पहाडी एक परियटक स्थल बन चुका है अनेसन रचनाओं के विप्रीत यहां आप आराम से चुट्टियां बिता सकते है पहाडी के उपर दो मंदिर बने हुए हैं जो गांग देवी और दुर्गा माता को समर्पित है कोई भी व्यक्ति पहाडी की चड़ाई कर इन मंदिरों के दर्शन कर सकता है